हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे होंगे। हाँ जी, आज की वीडियो में आप लोगों को CA INTER ADVANCED ACCOUNT का MAY 24 एग्जाम का सॉल्यूशन कवर कराऊंगा। हम लोग क्या कवर करेंगे सर? एडवांस अकाउंट का MAY 24 एग्जाम का सॉल्यूशन कवर करेंगे। ये जो सॉल्यूशन शीट है ये आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी, आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना और वहां से सर सॉल्यूशन शीट को डाउनलोड कर लेना। वीडियो को लाइक करना, सब दोस्तों के साथ शेयर करना है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देता हूं। अभी ना टाइम बिंग के लिए हमने क्या किया है, CA INTER ADVANCED ACCOUNT के regular course, fast track course, CA final FR का regular course, exam oriented batch, सब पे डिस्काउंट ऑन कर दिया है। और ये जो डिस्काउंट है लिमिटेड टाइम के लिए है। हमने क्या किया, प्राइस को रिड्यूस कर दिया, अलग से आपको कोई भी कूपन कोड की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मैं अभी की बात करूं तो जो प्राइसेज हैं सर अभी टाइम बिंग के लिए, जो CA INTER ADVANCED ACCOUNT का फास्ट ट्रैक है 4600 में है, ca final fr का exam oriented batch 5500 में है। Regular course की अगर मैं बात करूं तो एडवांस अकाउंट का जो Regular course है वो 7300 में है और ca final fr का जो Regular course है वो 9100 में है। एक बात और, मैं अपने फास्ट ट्रैक कोर्स में भी ना और ca final fr के केस में एग्जाम ओरिएंटेड बैच में भी ना 100% सिलेबस कवर कराता हूं। अब जो मैं बोलने जा रहा हूं ये मेरी वर्डिंग नहीं बल्कि स्टूडेंट की वर्डिंग है कि सर जितने क्वेश्चन की प्रैक्टिस ना आप फास्ट ट्रैक कोर्स में, एग्जाम ओरिएंटेड बैच में, क्लास में कराते हो और जितनी कवरेज सर आपने सर फास्ट ट्रैक कोर्सेज में दे रखी है उतनी कवरेज हमने ना जहां से पहले Regular course लिया था ना वहां पे भी नहीं थी। जिन स्टूडेंट ने ना मेरे से क्लासें ले रखी हैं, चाहे एडवांस अकाउंट का फास्ट ट्रैक कोर्स है, Regular course है या ca final fr का एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, Regular course है, अपना फीडबैक जरूर लिखें। कमेंट बॉक्स में आप क्या करेंगे, फीडबैक लिखेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो पहला क्वेश्चन था सर, ये कंपलसरी क्वेश्चन था, इसके दो पार्ट थे। जो फर्स्ट का ए पार्ट था सर, ये आपका ए एस सिक्सटीन का क्वेश्चन है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बिल्कुल एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं आपको बता देता हूं, ए एस सिक्सटीन के अकॉर्डिंग ना अगर कैपिटलाइजेशन ऑफ बोरिंग कॉस्ट जो है उसकी कमेंसमेंट की कंडीशन अगर फुलफिल होती है, तीन कंडीशन है, तीनों कंडीशन अगर फुलफिल होती है तो हम लोग क्या करते हैं सर, स्पेसिफिक बोरोइंग के केस में ना एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करते हैं। मेरी वर्डिंग सुनना, स्पेसिफिक बोरिंग के केस में हम लोग क्या करते हैं, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करते हैं सर, उसको रिड्यूस कर देते हैं अगर कोई टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम है, और जो टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट है सर वो आपका स्पेसिफिक बोरिंग में से होनी चाहिए। ठीक जी सर, तो ये क्वेश्चन उसी के ऊपर है। <clears throat> देखिए, on first April 23 G limited started the construction of an office building, qualified asset है।
The land under the building is regarded as a separate asset and not a part of qualify asset. हालांकि सर यहाँ पर इसने ना ये लाइन लिख रखी है कि जो लैंड है ना सर वो आपने बिल्डिंग से अलग असेट माननी है और उसे क्वालिफाई असेट नहीं मानना, लेकिन कहीं और इन, मतलब कोई और इन्फॉर्मेशन सर इसके बारे में कहीं पे भी क्वेश्चन में नहीं दे रखी, ठीक जी सर। मतलब इस लाइन की कोई ज्यादा रेलिवेंसी भी नहीं है क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से ना। For the purpose of construction of building the company raised specific loan of 14 lakh from a bank at an interest rate of 12% per annum. ये देखिए सर कंपनी ने क्या किया सर, एक स्पेसिफिक लोन ले लिया 14 लाख का, 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट है। Interest income of 15,000 was earned on this loan while it was held in anticipation of payment, ठीक जी सर। सर देखिए क्या हुआ, जैसे हमने लोन लिया ना तो सारा पैसा हमने एक साथ यूज नहीं किया होगा, कुछ पैसा हमने क्या किया होगा, इन्वेस्ट कर दिया होगा। तो सर उसके ऊपर जो इन्वेस्टमेंट है ना उसके ऊपर हमें इनकम आई है वो 15,000 है। The company other outstanding loan on first April 23 were as follows. देखिए क्वालिफाई एसेट के ऊपर जब हम लोग खर्चा करते हैं तो हम लोग पहले किसे यूज करते हैं, स्पेसिफिक बोरोइंग को, फिर किसे यूज करते हैं, जनरल बोरोइंग को, ठीक जी सर। जनरल बोरोइंग के केस में सर हमेशा क्या निकलता है, बोरोइंग रेट निकलता है, ठीक जी सर। आइए पहले काम करते हैं, जनरल बोरोइंग रेट निकालते हैं। 20 लाख इंटू 15% सर 3 लाख और आपका 30 लाख इंटू 8% सर 240। टोटल इंटरेस्ट का जो अमाउंट है सर आपका 540 आ गया, डिवाइड बाई सर 50 लाख, आपका जो जनरल बोरोइंग रेट है वो 10.8% आ गया। चलें जी सर आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे क्या लिखते हैं, the construction of building started on first April 23। इसका मतलब सर इस डेट से हम लोग क्या करेंगे, स्पेसिफिक बोरोइंग के केस में एक्चुअल बोरोइंग कॉस्ट कैपिटलाइज करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक जी sir. And was completed on 31 January. अब यहाँ पे बच्चे की क्वेरी आती है कि सर ये तो 10 मंथ में कंप्लीट हो गया सर, तो इसे हम क्वालिफाई मानेंगे। बेटा अगर एग्जाम में ना उसने साफ साफ बोल रखा है क्वालिफाई असेट है, तो इरिस्पेक्टिव ऑफ कि कितना टाइम पीरियड आपको कंस्ट्रक्शन में लगा, हम लोग क्या करेंगे, क्वालिफाई असेट मान के चलेंगे, ठीक जी sir. When it was ready for it intended use, ठीक सर, जिस दिन असेट रेडी टू यूज हो जाती उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन चार्ज करना स्टार्ट कर देते हैं। Up to the date of completion of the building the following payment were made to the contractor. Sir जब तक बिल्डिंग कंप्लीट हुई है तब तक सर कॉन्ट्रैक्टर को हमने ये पेमेंट की है। अब यहाँ पे देखिए सर, फर्स्ट अप्रैल को 4 लाख, फर्स्ट अगस्त को 10 लाख, ठीक। प्लीज ध्यान से बात सुनना, जब तक ये 14 लाख का कोटा पूरा नहीं होता ना तब तक हम लोग सर अमाउंट को प्रोपोर्शनेट नहीं करेंगे। 14 लाख के केस में सर हम क्या करेंगे, एक्चुअल बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज करेंगे, सब्जेक्ट टू सर जो टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम आई, ठीक जी सर। स्पेसिफिक बोरिंग के केस में सर मैं फिर से इस बात को बोल देता हूँ, जिस डेट पे कमेंसमेंट ऑफ कैपिटलाइजेशन की सारी कंडीशन पूरी होती है उस डेट से हम लोग क्या करते हैं, स्पेसिफिक बोरिंग के केस में sir actual borrowing cost capitalise करते हैं, सर उसको रिड्यूस कर देते हैं अगर कोई टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम आई, ठीक जी sir. The life of the building is estimated to be 20 year and depreciation is calculated on straight line method, ठीक। You are required to calculate the amount of borrowing cost to be capitalised. अब सर यहाँ पे ना बोरिंग कॉस्ट कैपिटलाइज को कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं, मैंने दोनों तरीके से सॉल्यूशन दे रखा, आइए डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले सर सर देखिए जो अमाउंट ने अमाउंट स्पेंड किया है फोर लाख सर ये टेन मंथ के लिए आ जाएगा, ठीक जी सर, फोर्टी थाउजेंड सर इसके ऊपर इंटरेस्ट कॉस्ट आ गई, ठीक जी सर। सर ये जो टेन लाख है ना, इस पे भी टेन मंथ का इंटरेस्ट आएगा। सर क्यों इसे प्रोपोर्शनेट नहीं करेंगे बेटा, नहीं करेंगे क्योंकि स्पेसिफिक बोरोइंग का पैसा है। ये देखिए सर स्पेसिफिक बोरोइंग है ट्वेल्व परसेंट टेन अपॉन ट्वेल्व, ठीक जी सर। इसमें से मैं क्या करूंगा सर, जो भी टेम्परेरी इन्वेस्टमेंट इनकम है उसे माइनस कर दूंगा, तो ये वन ट्वेंटी फाइव का सर आपका स्पेसिफिक बोरोइंग कॉस्ट आ जाएगी, ठीक जी सर। इसके बाद सर आपका फर्स्ट दिसंबर, दिसंबर जनवरी टू मंथ के लिए सर आ जाएगा अमाउंट सर, इसके ऊपर इंटरेस्ट आ जाएगा आपका जनरल बोरोइंग से, ठीक जी सर। और जनरल बोरोइंग का रेट सर आपका ten point eight zero percent है। थर्टी फर्स्ट जनवरी सर यहाँ पे जीरो टाइम पीरियड है तो जीरो अमाउंट आ गया। One seventy sir borrowing cost capitalise हो जाएगी, ठीक जी सर। इसका एक तरीका और भी है, देखिए एक तरीका और क्या है, यहाँ देखिए बेटा मैंने ना यहाँ पे कैलकुलेशन दे रखी है, alternative way of calculation of amount of borrowing cost capitalise, क्योंकि कई स्टूडेंट ना इस वे से भी कैलकुलेट करते हैं। आपका देखिए सर फर्स्ट अप्रैल को जो अमाउंट इनकर्ड हुआ सर वो आपका फोर लाख है। सर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जनरल बोरोइंग का वेटेड एवरेज अमाउंट निकाल लेंगे, ठीक जी सर। सर ये आपका स्पेसिफिक बोरोइंग है, टेन लाख स्पेसिफिक बोरोइंग है सर। अब इसके बाद सर जो भी पैसा यूज होगा जनरल बोरोइंग से यूज होगा, तो ट्वेंटी फाइव लाख सर आपका टू मंथ के लिए आ गया, ये अमाउंट आ गया, ठीक जी सर। ये देखिए सर स्पेसिफिक बोरोइंग पे सर टेन मंथ की बोरोइंग कॉस्ट आ गई, इसमें sir interest income on specific borrowing आ गई, मतलब आपका interest income on specific borrowing invested लिख लेंगे यहाँ पे सर। जनरल बोरोइंग पे सर जो बोरोइंग कॉस्ट वो आ गई, ठीक जी सर। चलिए अब यहाँ पे देखिए सर आपने बिल्डिंग पे जो अमाउंट इनकर्ड किया कितना इनकर्ड किया, फोर लाख प्लस आपका टेन लाख प्लस आपका ट्वेंटी फाइव लाख प्लस आपका फाइव लाख, फोर्टी फोर लाख का, ठीक जी sir. As per sir A S ten हम क्या करेंगे, फोर्टी फोर लाख कैपिटलाइज कर देंगे, और as per A S sixteen sir हम क्या करेंगे, वन सेवेंटी कैपिटलाइज कर देंगे, ठीक जी सर। क्वेश्चन की सेकंड रिक्वायरमेंट है एंट्री पास करनी है आपने। देखिए sir building account debit to bank account to interest payable, और हाँ अगर हमने इंटरेस्ट पे कर दिया सर आपका कंबाइंड अमाउंट आ जाएगा, ठीक जी sir. Depreciation on building for the year ending, देखिए सर हम डेप्रिसिएशन सर कब से चार्ज करना स्टार्ट करते हैं, जिस डेट से sir asset ready to use हो जाती है। हम इस क्वेश्चन में सर क्या करेंगे, थर्टी फर्स्ट जनवरी को असेट रेडी टू यूज हुई है तो फर्स्ट फरवरी से सर डेप्रिसिएशन चार्ज करना स्टार्ट करेंगे, ठीक जी sir. Forty five lakh seventy thousand sir आपका कॉस्ट है, डिवाइड बाय ट्वेंटी ईयर एक साल का डेप्रिसिएशन आ गया जी sir. Sir divide by twelve into two, two month का डेप्रिसिएशन आ गया सर आपका थर्टी एट थाउजेंड एटी थ्री। ये देखिए सर ये आपका डेप्रिसिएशन का अमाउंट आ गया, और कैरिंग वैल्यू मतलब बुक वैल्यू मांगी सर बिल्डिंग की क्लोजिंग डेट पे, तो सर हम क्या करेंगे डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। ये सर आपका कैरिंग अमाउंट आ गया। चलिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, एक्सीलेंट क्वेश्चन था सर। क्वेश्चन फर्स्ट का भी सर ये आपका ए एस टू का क्वेश्चन था और ये भी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था। देखिए क्या होता है, जब हम लोग ना प्रोडक्शन करते हैं, अगर कोई बाई प्रोडक्ट आ जाता है तो सर बाई प्रोडक्ट की जो भी नेट रियलाइजेबल वैल्यू आती है सर उसको हम टोटल कॉस्ट में से माइनस करते हैं, ठीक जी सर। और सर अगर मान लो कोई सेल ऑफ स्क्रैप है उसे भी हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। और जो सर कॉस्ट आती है ना, ज्वाइंट कॉस्ट को सर हम लोग क्या कर, मतलब जो टोटल कॉस्ट आती है ज्वाइंट प्रोडक्ट की, ज्वाइंट प्रोडक्ट में सर हम क्या करते हैं सर सेल वैल्यू के हिसाब से एलोकेट कर लेते हैं, अगर अलग से सर कॉस्ट आइडेंटिफाई नहीं हो पा रही, ठीक जी सर। देखिए W W L is a textile manufacturing company and engage in the production of polyester P and nylon N, ठीक सर। उसने दो प्रोडक्ट बनाए हैं पी और N. While manufacturing the main product, sir ये आपके मेन प्रोडक्ट है, ए बाई प्रोडक्ट आपका fibre F is also produce, ठीक सर, ये आपका बाई प्रोडक्ट है। Detail of the cost of production are as under, please ध्यान से बात सुनना, बाई प्रोडक्ट की हम लोग नेट रियलाइजेबल वैल्यू सर क्या करते हैं, टोटल कॉस्ट में से माइनस करते हैं, ठीक। Purchase of raw material for manufacturing process of, sir ये आपकी डायरेक्ट कॉस्ट आ गई 350 प्लस आपका 160 प्लस आपका 120 प्लस आपका 60,000, सर 690 कॉस्ट आ गई, ठीक जी सर। ये सर आउटपुट आ गया, ये सर क्लोजिंग इन्वेंट्री आ गई। Average market price of P and N is 160, ये देखिए सर 160, तो सेल वैल्यू आ जाएगी आपकी जॉइंट प्रोडक्ट की कितनी, 12,500 इंटू 100 सर 12,50,000। और सर एन प्रोडक्ट की सेल वैल्यू है आपका 6 लाख, ठीक जी सर। अब देखिए जो बाई प्रोडक्ट है सर 3200 यूनिट है, देखिए क्या लिखते हैं, average market price of the P and N is rupees 160 per unit respectively, by product fibre is sold at 40 per unit. तो सर आप क्या करेंगे, 3200 इंटू 40, सर बाई प्रोडक्ट को बेच देंगे 1,28,000, ठीक जी सर। सर हम क्या करेंगे सर, जो टोटल ज्वाइंट कॉस्ट है ना उसमें से क्या करेंगे सर, जो भी आपका बाई प्रोडक्ट का नेट सेलिंग प्राइस आएगा, नेट रियलाइजेबल वैल्यू अपने पास आएगी सर, उसे माइनस करेंगे, ठीक जी सर। देखिए sir there is a profit of 8000 on sale of by product, sir इस लाइन की कोई रेलिवेंस ही नहीं, ठीक। After incurring separate processing expenses 10,000, sir जब आपने इसे बेचा होगा तो प्रोसेसिंग एक्सपेंडिचर आपने अलग से इनकर किए, मतलब बाई प्रोडक्ट आया ना उसके बाद सर उसके ऊपर आपने प्रोसेसिंग चार्जेस इनकर किए, ठीक जी सर। और पैकिंग चार्जेस सर 9000 आपने इनकर किए, इसका मतलब सर बैलेंस कितना आ गया 1,09,000। तो नेट रियलाइजेबल वैल्यू आप क्या करेंगे 1,09,000 इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक जी sir. 5000 was realise from sale of scrap, okay sir 5000 आप क्या करेंगे सेल ऑफ स्क्रैप इसमें से माइनस कर देंगे, ठीक जी सर। 6,90,000 माइनस 1,09,000 माइनस सर आपका 5000, ठीक जी सर। 5,76,000 सर जो आपकी कॉस्ट है वो ज्वाइंट प्रोडक्ट की कॉस्ट है, ठीक। तो हम क्या करेंगे सर सेल वैल्यू के रेशो में एलोकेट कर देंगे। ये देखिए सर ये आपके ज्वाइंट प्रोडक्ट की कॉस्ट आ गई सर, इस कॉस्ट को हम क्या करेंगे सर सेल वैल्यू के रेशो में एलोकेट कर देंगे, ठीक। ये अमाउंट एलोकेट कर दिया सर, डिवाइड कर देंगे किससे सर, जो भी आपकी यूनिट प्रोड्यूस थी, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये यूनिट अपनी प्रोड्यूस थी, ठीक जी सर।
और ये सर ज्वाइंट कॉस्ट है, तो सर कॉस्ट पर यूनिट आ गई। सर क्लोजिंग इन्वेंट्री जितनी अपने पास उससे मल्टीप्लाई कर देंगे सर, ये वैल्यू क्लोजिंग स्टॉक आ गया, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन टू आपका इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन था, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। आइए एक काम करते हैं, पहले क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट पढ़ते हैं। You are required to pass necessary journal entry in the books of Z limited and to implement the above scheme, prepare capital reduction account, prepare bank account. तो हम लोग क्या करेंगे सर, पहले तो ना जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बना लेंगे और जगह छोड़ देंगे। इतने सारे क्वेश्चन को आपने प्रैक्टिस कर रखी होती है तो आपको आइडिया आ जाएगा पॉइंट देख के कि कितनी लाइन आपने छोड़नी है, ठीक जी sir. Capital reduction account sir format बना लेंगे, बैंक अकाउंट का फॉर्मेट बना लेंगे और बैंक का सर जो बैलेंस है ओपनिंग वो लिख लेंगे वन लाख थर्टी थ्री थाउजेंड। चलें जी सर, आइए। सबसे पहले on first April 24 court approve the following reconstruction scheme for Z limited. Sir आपका शेयर कैपिटल दे रखी है, इक्विटी शेयर है, एट परसेंट प्रेफरेंस शेयर है, टेन परसेंट डिबेंचर है, ट्रेड पेबल है, गुडविल है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, ट्रेड रिसीवेबल है, इन्वेंट्री है, कैश एट बैंक है, ओन डिबेंचर है sir, nominal value sir six lakh है, मतलब हमने अपने डिबेंचर सर परचेज कर रखे सिक्स लाख की नॉमिनल वैल्यू के, ठीक जी सर। पी एंड एल अकाउंट का डेबिट बैलेंस है। Each equity share shall be subdivided into 10 equity share of 10 each fully paid up. Sir हमने क्या किया, एक शेयर को ना 10 इक्विटी शेयर में डिवाइड कर दिया, मतलब सब डिवीजन का केस है, तो हम एंट्री क्या पास करेंगे, equity share capital account debit sir आपका sixty thousand into hundred to equity share capital six lakh into ten, sixty lakh से, ठीक जी sir. After sub division equity share capital will be reduced by forty percent. अब यहाँ पे देखिए सर, रिड्यूस्ड बाय लिखा है, अगर रिड्यूस्ड बाय लिखा है इट मीन्स क्या sir, reduction in paid up value, ठीक जी सर। लेकिन फिर भी ना सेफर साइड से आपको एग्जाम में नोट देके आना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो sir equity share capital to capital reduction sir twenty four lakh से, साथ साथ सर हम लोग क्या करेंगे, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट में पोस्टिंग कर देंगे ट्वेंटी फोर लाख से, और यहाँ पे सर आपका नोट आ गया, it is assume that reduction in equity share is only in paid up value, ठीक जी सर। हालाँकि इसका मतलब यही है, बट नोट देने में कोई बुराई नहीं है। आगे देखिए, preference share dividend are in arrear. देखिए सर, अगर प्रेफरेंस डिविडेंड एरियर में होता ना तो जो भी हम अमाउंट पे करते उतना नुकसान होता, कैपिटल रिडक्शन में से डेबिट कर देते, ठीक जी sir. For the last four year preference share holder agree to waive seventy five percent of their dividend claim and accept payment for the balance. इसका मतलब सर क्या है कि थ्री अपॉन फोर्थ ईयर, मतलब थ्री अपॉन फोर उन्होंने सर क्या किया, वेव कर दिया, उसकी कोई ट्रीटमेंट, उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा क्योंकि अपने लिए अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी और हमें कोई पे भी नहीं करना, कोई पेमेंट भी नहीं करनी, ठीक जी सर, कुछ पे भी नहीं करना। और सर वन फोर्थ जो हम पे करेंगे सर उसे क्या करेंगे, कैपिटल रिडक्शन में डेबिट कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पे सर आएगा capital reduction account debit to bank account कितने से, twenty one lakh into eight percent, one year का सर वन सिक्सटी एट।
168 सर कैपिटल रिडक्शन में आपकी एंट्री मतलब पोस्टिंग आ जाएगी एंट्री की, और यहाँ पे सर एरियर ऑफ डिविडेंड, ठीक जी सर, बैंक कम हो जाएगा। चलिए सर इसके बाद देखिए, own debenture of 240 nominal value were sold at 98 cum interest and remaining own debenture were cancelled. अब यहाँ पे देखिए सर, सर ईयर एंड पे बैलेंस शीट दे रखी है, ड्यू डेट कुछ दे नहीं रखी, तो हम लोग मान के चलेंगे ईयर एंड की ड्यू डेट है, कोई एक्रूड इंटरेस्ट है नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे सर, इंटरेस्ट को इग्नोर कर देंगे, ठीक जी सर। तो 240 सर नॉमिनल वैल्यू है, सोल्ड किया आपने 98 पे, तो 240 इंटू 98% सर 235 200 से डेबिट कर देंगे, क्रेडिट कितने से करेंगे सर, क्रेडिट करेंगे अपना 576 सर नॉमिनल वैल्यू है 6 लाख की, मतलब 6 लाख की नॉमिनल वैल्यू तो कॉस्ट 576 है, तो 240 की कॉस्ट कितनी आएगी सर, ये आएगी आपकी 230 400, डिफरेंस सर आपका कैपिटल रिडक्शन में आ जाएगा। ये देखिए सर, और यहाँ पे हमने एक नोट डाल दिया है, interest on debenture is paid on 31 March of each year, so there is no accrued interest as on 1 April and therefore no adjustment is required, ठीक जी सर। एक बार इसने ना, वैसे मैं आपको बता दूँ, ये जो मैंने आपके साथ सॉल्यूशन डिस्कस किया ना, ये मैंने पॉइंट नंबर 8 को इग्नोर करके डिस्कस किया है, लेकिन इसने मेंशन भी कर दिया कि 31 मार्च को पे होता है। अगर सर ये लाइन ना लिखी होती तो हम क्या करते, देखिए बेटा, तब भी हम लोग ना मजबूर होते लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन की वजह से, क्योंकि एक्रूड इंटरेस्ट वगैरह कुछ दे नहीं रखा क्वेश्चन ने ना, तो हम लोग यही मान के चलते कि 31 मार्च को हमने इंटरेस्ट पे किया, ठीक। ये मैंने आपको एक एक्स्ट्रा पॉइंट बता दिया सर। यहाँ पे पोस्टिंग कर देंगे बाई बैंक, यहाँ पे sir to own debenture to capital reduction, ठीक जी सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Second part sir point number third का है, remaining own debenture were cancel. Sir अब ये देखिए 360 की नॉमिनल वैल्यू के डिबेंचर हमने क्या किया, कैंसिल कर दिए। तो हम लोग क्या करेंगे sir, 10% debenture account debit 360 से, ठीक जी sir, to own debenture sir ये आपका आएगा 576, 345 600 से, डिफरेंस सर आपका कैपिटल रिडक्शन में आ जाएगा। ये देखिए सर कैपिटल रिडक्शन में। चलिए आगे लिखते हैं, debenture holder of 6 lakh agree to accept one machinery of book value 9 lakh in full settlement. Sir इसमें से 6 लाख के डिबेंचर आगे आए, उन्होंने क्या किया सर, एक प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में से मशीनरी ली 9 लाख की, तो हम एंट्री क्या पास करेंगे, 10% डिबेंचर अकाउंट डेबिट 6 लाख से, to property plant and equipment sir 9 lakh से, डिफरेंस सर आपका कैपिटल रिडक्शन में आ जाएगा 3 लाख से। चलें, हाँ जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। Remaining property plant and equipment were valued at 60 lakh. Sir property plant and equipment 63 lakh की बच गई। एक सेकंड, एक बार ना मैं कैपिटल रिडक्शन में पोस्टिंग भी कर देता हूँ 3 लाख वाली ना, ये देखिए यहाँ देखिए बेटा, यहाँ अगर आप देखेंगे तो property plant and equipment 63 lakh से, लेकिन उसने कहा कि रिवैल्यू कर दिया सर आपने 60 लाख से, तो हम एंट्री क्या करेंगे, capital reduction account debit to property plant and equipment 3 lakh से, और कंबाइंड एंट्री पास कर देंगे ऑल रिवैल्यूड असेट और सर लॉस वगैरह को राइट ऑफ करने के लिए, ठीक जी सर, 3 लाख आ गया। अच्छा, ट्रेड पेबल इसके बारे में बाद में बात करेंगे। Trade receivable and inventory were valued, sir trade payable एक बार होल्ड पे रखते हैं, आपका 13 लाख और 944 ट्रेड रिसीवेबल और इन्वेंट्री। सर ये देखिए ट्रेड रिसीवेबल सर अपना कितने से, सर 1375 से, 1375 माइनस आ जाएगा सर आपका 13,75,000 trade payable, sorry trade receivable. आपका सर इन्वेंट्री 944, इन्वेंट्री सर आपका 980 है, तो सर ये 36,000 से आ जाएगा टू इन्वेंट्री, ठीक जी सर। अच्छा, अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है, debit balance of P and L account, deferred revenue expenditure और इंटेंजिबल सेट को हम लोग क्या करते हैं राइट ऑफ करते हैं। इंटेंजिबल सेट के ऊपर एक नोट डाल देते हैं कि हमने वैल्यू नील मानी, ठीक। तो हम लोग सर यहाँ पे एक नोट डालते हैं कि गुडविल की वैल्यू हमने क्या किया, नील मानी है, 81,000 से sir to goodwill, to P and L account sir 1235 से, ठीक जी सर। और इस एंट्री को सर अभी होल्ड पे रखते हैं, कोई और पॉइंट अगर आ गया तो वो लिख लेंगे, ठीक। मैं आपको एग्जाम के पॉइंट से बता रहा हूँ। Company paid 60,000 as penalty to avoid capital commitment, ठीक। अच्छा, ये एंट्री कंप्लीट हो जाएगी क्योंकि इसमें कुछ और पॉइंट अभी नहीं है। चलिए ये सर हम क्या करेंगे, पोस्टिंग कर देंगे। ट्रेड पेबल सर आपका 15 लाख है और यहाँ पे अगर आप देखें तो 1680 है, तो सर ट्रेड पेबल का बैलेंस रिड्यूस हो जाएगा, trade payable to capital reduction account 180 से। चलें जी सर, आइए सर, कंपनी ने 60,000 सर क्या किया, पेनल्टी पे कर दी, तो capital reduction account debit to bank account 60,000, capital reduction में सर 60,000, बैंक में सर 60,000, ठीक, ये बैलेंस आ जाएगा। सर यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस है तो उसे आप क्या करें, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देंगे। चले जी सर, आइए आगे बढ़ते हैं। एक नोट जरूर डाल देना कि we assume value of goodwill is nil, ठीक जी सर। क्वेश्चन थर्ड का ए एस सेवन का क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन था। Construction Limited is engaged in the business of constructing flyover and railway overbridge. It obtained a contract from Railway Authority to construct a railway overbridge for rupees 400 crore. ठीक जी sir. The construction of the railway overbridge is expected to be completed in 4 year. Sir जो आपका रेलवे कंस्ट्रक्शन था, मतलब कंस्ट्रक्शन था सर रेलवे ओवरब्रिज का, सर वो 4 साल में कंप्लीट हो जाएगा। सर आपका जो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है वो 400 करोड़ है, ठीक जी sir. At the outset of the contract, it was estimated that the total cost to be incurred will be 370 crore, but by the end of the year one, this estimate stand revised to 375 crore. Sir, इनिशियली सर जो एस्टिमेट था कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट का 370 था, लेकिन ईयर एंड पे सर कितना हो गया, 375 हो गया। During year 3 the construction limited has requested for a variation in the contract which is approved by the railway authority and accordingly the to total contract value will be increased by rupees 10 crore and cost will increase by 7 crore. Sir जो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू 10 करोड़ से बढ़ गई और कॉस्ट सर 7 करोड़ से बढ़ गई, ठीक जी सर। ईयर थर्ड में the construction limited decided to measure the stage of completion on the basis of the proportion of cost contract cost incurred to total estimate contract cost. Contract cost incurred at the end of the year is. Sir देखिए पहले साल सर ये कॉस्ट इनकर्ड की है, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या, आपने स्टेज ऑफ कंप्लीशन निकालना और प्रॉफिट टू बी रिकॉग्नाइज निकालना, ठीक जी सर। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे सर, स्टेज ऑफ कंप्लीशन निकालेंगे कैसे, cost incurred till date divide by total estimated cost. अभी सर यहाँ पे देखिए टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट सर आपका ईयर वन में ही सर वो इंक्रीज होगी 375 डिवाइड बाय 375। सर ये आपका परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन आ गया। कॉन्ट्रैक्ट प्राइस सर 400 है, contract revenue minus cost, profit और loss up to date minus sir profit और लॉस ऑलरेडी रिकॉग्नाइज्ड, प्रॉफिट और लॉस फॉर द ईयर आ गया, ठीक जी सर। चलिए ईयर टू की बात करें तो 202.4 डिवाइड बाई 375 परसेंटेज सर 53.97%, ठीक जी सर। 400 इंटू 53.97% सर ये आपका कॉन्ट्रैक्ट रिवेन्यू आ गया। सर इसमें से कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट माइनस कर देंगे तो प्रॉफिट और लॉस अप टू डेट आ गया, ओपनिंग प्रॉफिट माइनस कर दिया, प्रॉफिट और लॉस फॉर द ईयर आ गया, ठीक, ये प्रॉफिट फॉर द ईयर आ गया, ठीक जी सर। सर ईयर थर्ड में देखिए 3 करोड़ का मटेरियल अपने पास अनयूज्ड है, इसका मतलब सर क्या है, 307 कॉस्ट इनकर्ड हुई है, ठीक जी सर। हाँ एस्टिमेट कॉस्ट में सर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सर 7 करोड़ से सर इंक्रीज हो गया, तो सर बात समझना ध्यान से, 375 प्लस 7 382 आ जाएगा। और मैं आपको बता दूं ये जो 3 करोड़ है ना सर ये ऑलरेडी कंसिडर उसमें कर लिया होगा, ठीक जी सर। और सर ईयर 4 में सर ये जो अमाउंट दे रखा है इसमें ऑलरेडी आ चुका होगा। अगर क्वेश्चन अलग से बोलेगा ना कि ये इसमें इंक्लूड नहीं है तो हम लोग अलग से ऐड करते हैं, ठीक जी सर। चलिए तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 307 डिवाइड बाई 382 परसेंटेज आ गया सर आपका 80.37%, ठीक। ये सर 410 आपका कॉन्ट्रैक्ट प्राइस बन गया। रिवेन्यू कॉस्ट ध्यान से देखना इसको, ये 307 की कॉस्ट आ जाएगी, ठीक जी सर। ये प्रॉफिट और लॉस अप टू डेट आ गया, ऑलरेडी प्रॉफिट और लॉस रिकॉग्नाइज्ड आ गया, प्रॉफिट और लॉस फॉर द ईयर आ गया, ठीक जी सर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर आपका 100% कंप्लीट हो गया कॉन्ट्रैक्ट, 382 सर आपका कॉस्ट आ गई, 410 रिवेन्यू आ गया, ये सर प्रॉफिट और लॉस अप टू डेट आ गया, ओपनिंग प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस फॉर द ईयर आ गया, ठीक जी सर। चलिए क्वेश्चन बी सर आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट का क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट देखिए क्या लिखता है।
You are required to calculate net cash flow from operating activity. ठीक जी सर, ये सर इन्फॉर्मेशन दे रखी है, पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस दे दिया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे सर तो ये बैलेंस शीट की इन्फॉर्मेशन है, मतलब एक तरीके से बैलेंस है सर, तो इसमें सब कुछ एडजस्ट हो चुका होगा, तो हम सब कुछ इसके अंदर एडजस्ट करेंगे। ठीक जी सर, तो क्लोजिंग बैलेंस सर 37,800 है, ओपनिंग बैलेंस सर आपका नेगेटिव बैलेंस था, मतलब आपने सर ड्यूरिंग द ईयर कितना प्रॉफिट कमाया होगा 43,200, क्योंकि ओपनिंग लॉस भी आपने कवर किया होगा। ठीक जी सर, आइए एक बार एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। Income tax provided during the year sir 162 है, पहला point. New debenture have been issued at the end of the current financial year sir, second point. New investment have been acquired at the end of the current financial year sir, third. ठीक जी सर, चलिए provision for taxation sir, opening balance आएगा आपका 221,400 से, क्लोजिंग बैलेंस ही आ जाएगा, लेजर बना लेते हैं इसका। इनकम टैक्स सर आपने करंट ईयर में प्रोवाइड किया 162 से, ठीक, तो बैलेंसिंग फिगर सर आपका टैक्स पेड आ जाएगा। ये देखिए ओपनिंग क्लोजिंग करंट ईयर का सर प्रोविजन, और सर ये आपने टैक्स पे कर दिया। ठीक जी सर, ये टैक्स पे आ गया सर, ये आपका प्रोविजन फॉर टैक्स आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। जर्नलिज्म में सर आपने 27,000 ट्रांसफर कर दिया। 12% डिबेंचर सर आपके लिए फाइनेंसिंग एक्टिविटी है, लेकिन हाँ इंटरेस्ट जो आपने पे किया होगा आपने पी एन एल अकाउंट में चार्ज कर लिया होगा, तो सर उससे क्या हुआ होगा आपका ना ऑपरेटिंग जो नेट प्रॉफिट है मतलब वो कम हो गया होगा। ठीक जी सर, तो हम लोग क्या करेंगे सर एड बैक कर देंगे, क्योंकि फाइनेंसिंग एक्टिविटी इंटरेस्ट पेड भी ना। बट इसने यहाँ पे लिखा सर कि जो आपने नई डिबेंचर इशू की वो आपने ईयर एंड पे इशू की, इट मीन्स क्या सर जो इंटरेस्ट है वो ओपनिंग बैलेंस पे पूरे साल का गया होगा। 118,800 इंटू आपका 12% 14256 ऐड कर देंगे। चलें जी सर। ट्रेड पेबल, देखिए बेटा ट्रेड पेबल डिक्रीज हो गया, इसका मतलब क्या है कि जितना हमने परचेज का अमाउंट चार्ज किया था उसके कंपैरिजन में हमने क्या किया पेमेंट ज़्यादा किए, तो क्या करेंगे सर माइनस कर देंगे आपका डिक्रीज इन ट्रेड पेबल। चलिए 8% करंट इन्वेस्टमेंट सर इसके ऊपर जो इनकम आई होगी सर वो आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी बनी होगी, क्योंकि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट नहीं है। ठीक जी सर, तो 54,000 क्योंकि उसने लिखा है कि सर इन्वेस्टमेंट आपने ईयर एंड पे एक्वायर की, ठीक, इंटू आपका 8% 4320। आप चाहो तो एक नोट लिख सकते हैं कि we assume current investment is not a part of cash and cash equivalent. ठीक जी sir. Property plant and equipment sir इसमें कोई चेंज नहीं है, लेकिन डेप्रिसिएशन में चेंजेस चेंज है, इसका मतलब ये नॉन कैश आइटम है, तो आप क्या करेंगे सर एड बैक कर देंगे 162 प्लस सॉरी माइनस 129600, 32400। आगे चलते हैं।
Sir trade receivable sir increase हो गया, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सर हमने क्या किया होगा सर, सेल का इंपैक्ट लिया होगा, बिल्कुल ठीक है। अगर ट्रेड रिसीवेबल इंक्रीज हो गया तो sir in comparison to sale अपने पास जो कलेक्शन है वो कम आया होगा, तो हम लोग क्या करेंगे सर, माइनस कर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sir provision for doubtful debts, हमने क्या किया होगा, प्रोविजन क्रिएट किया होगा सर, हम क्या करेंगे सर, एड बैक कर देंगे क्योंकि नॉन कैश आइटम होगी। इन्वेंट्री सर डिक्रीज है, इसका मतलब क्या है सर, आपका प्रॉफिट कम आ रहा होगा बट कैश कम नहीं आ रहा होगा, तो आप क्या करेंगे सर, सर एड बैक कर देंगे 54,000 से। Cash and cash equivalent sir आपका ओपनिंग कैश क्लोजिंग कैश आ जाएगा, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट का पार्ट नहीं है क्योंकि क्वेश्चन ने सिर्फ ऑपरेटिंग एक्टिविटी आपसे मांगी, ठीक जी sir. Question 4 sir amalgamation का क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आइए <clears throat> रिक्वायरमेंट देखते हैं। आपने सर अमाउंट कंप्यूट करना शेयर और डिबेंचर जो कि आपने इशू किए, ठीक जी सर। और सर न्यू कंपनी का आपने क्या करना, बैलेंस शीट बनानी है। अगर डायरेक्ट न्यू कंपनी की बैलेंस शीट मांग रखी होती है उस केस में हम लोग क्या करते हैं सर, गुडविल कैपिटल रिजर्व शॉर्टकट के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, ठीक जी सर। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं आराम से। I limited and D limited are carrying their business independently for last 2 year, ठीक जी sir. Following financial information in respect of both the company as at 31 March 24 has been given to you. Sir ये कुछ इन्फॉर्मेशन दे दी आपको, इक्विटी शेयर कैपिटल दे दी, 8% प्रेफरेंस शेयर दे दिया सर, ट्रेड पेबल आ गया, रिटायरमेंट ग्रेचुइटी फंड आ गया, पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस आ गया, opening profit for the current year, land and building, plant and machinery, inventory, trade receivable, cash at bank, ठीक। On 1 April 24 both the company agree to amalgamate and form a new company. Sir दोनों कंपनी ने मिलकर क्या किया, एक नई कंपनी बनाई जी लिमिटेड, और सर ऑथराइज कैपिटल सर आपकी 40 लाख है जिसमें 30,000 इक्विटी शेयर है और 10,000 सर 8% प्रेफरेंस शेयर, ठीक जी sir. The amalgamation has to be carried out on the basis of the following agreement. Sir ये कुछ एग्रीमेंट हुआ अमलगमेशन को लेके, क्या क्या, asset of both the company were to be revalued as follows. Sir दोनों कंपनी के असेट को रिवैल्यू किया गया, land and building, plant and machinery, inventory, ठीक जी sir. Trade payable of I limited include rupees 1 lakh due to D limited and the trade receivable of D limited show rupees 1 lakh receivable from I limited. तो सर हम क्या करेंगे, कॉन्ट्रा बैलेंस कैंसिल कर देंगे बैलेंस शीट बनाते हुए, ठीक जी सर। इसके अलावा सर कहीं और यूज नहीं है इस पॉइंट का। The purchase consideration is to be discharge in the following manner. Issue 22,000 equity share of 100 each fully paid up in proportion of the sum of their profitability in preceding two financial year. पता क्या कर रहा है क्वेश्चन, ये कह रहा है कि जो नई कंपनी बनी ना आपका जी लिमिटेड, उसने क्या किया, आई लिमिटेड और डी लिमिटेड के शेयर होल्डर को 22,000 इक्विटी शेयर दिए हैं, किस बेस पे, प्रॉफिट के बेस पे। अब ये देखिए सर, ओपनिंग बैलेंस मतलब आपका प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट, क्योंकि 2 साल पहले कंपनियां बनी है, और प्रॉफिट ये करंट ईयर का आ गया, ठीक। इसका टोटल करेंगे, इसका टोटल करेंगे और इस रेशो में हम क्या करेंगे सर, 22,000 शेयर को एलोकेट कर देंगे। तो ये 7 लाख आ गया, 4 लाख आ गया, तो 22,000 divide by 11 into 7, 14,000 share sir हम किसको दे देंगे, आई लिमिटेड के इक्विटी शेयर होल्डर को, और 8,000 शेयर सर किसको दे देंगे, डी के शेयर होल्डर को, ठीक जी सर। चलिए, preference share holder of both the company are issued equivalent number of 10% preference share of 100 each of G limited at a price of 125 per share. देखिए सर, प्रेफरेंस शेयर अगर आप देखेंगे तो 8% है, इनको हमने 10% प्रेफरेंस शेयर दिए हैं सर। 100 का एक शेयर है तो ये 3000 आ गया, ये आपके 2000 आ गया सर। 125 से मल्टीप्लाई इसको कर देंगे, 125 से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। और ध्यान रखेंगे जब हम लोग नई कंपनी की बैलेंस शीट बनाएंगे तो सिक्योरिटी प्रीमियम सर 25 अलग से एलोकेट कर देंगे, ठीक जी सर। तो 3000 इंटू 125, 375 और 250 आ गया परचेज कंसिडरेशन। ये देखिए सर 375, 250, यहाँ पे सर 75,000 अमाउंट आपका सिक्योरिटी प्रीमियम है, यहाँ पे 50,000 अमाउंट सिक्योरिटी प्रीमियम है, बाकी आपका फेस वैल्यू, ठीक जी सर। चलिए, 12% debenture of 100 each in G Limited at par to provide an income equivalent to 10% return on the basis of net asset in their respective business on 1st April 24 after revaluation of asset. वो ये कह रहा है कि जी लिमिटेड क्या करेगी, 12% डिबेंचर इशू करेगी, ठीक जी सर। सर 10% जो मतलब उनकी कैपिटल एम्प्लॉयड है ना, उसके ऊपर 10% उनको इनकम मिल जाए, ठीक जी सर। देखिए नेट असेट मतलब कैपिटल एम्प्लॉयड, आई लिमिटेड और डी लिमिटेड की जो कैपिटल एम्प्लॉयड है, जो नेट असेट है, उसके 10% के बराबर इनकम मेंटेन करने के लिए सर नई कंपनी क्या करेगी, 12% डिबेंचर इशू करेगी, ठीक है जी सर। तो हम लोग क्या करेंगे, नेट असेट कैलकुलेट करेंगे सर। ये अपना मार्केट वैल्यू पे आ जाएंगे असेट, जिस असेट और लायबिलिटी की मार्केट वैल्यू या पेबल वैल्यू नहीं दे रखी, हम लोग क्या करेंगे सर, बुक वैल्यू कंसीडर कर लेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सर ये अपना वर्किंग नोट में ये नेट असेट आ गई, ठीक जी सर। अब सर नेट असेट के 10% के बराबर सर इनकम आ जाएगी 210 और आपका 135। देखिए calculation of 12% debenture to be issue, sir ये आपका नेट असेट आ गई, ये रिटर्न आ गया नेट असेट के बेस पे, ये 12% डिबेंचर आपने इशू कर दिया, ठीक जी सर। प्लीज़ ध्यान से बात सुनना सर, ये डिबेंचर जो है ये भी पीसी का पार्ट बन जाएंगे क्योंकि आपने ना सर शेयर होल्डर को सर डिबेंचर इशू की है। पेमेंट टू में सर शेयर होल्डर होने चाहिए, पेमेंट इन में सर कोई भी फॉर्म हो सकती है, ठीक जी सर। तो यहाँ पे अगर मैं पीसी की बात करूं तो 14 लाख 8 लाख के सर इक्विटी शेयर थे, 1750 और 1125 के सर डिबेंचर थे, ये सब फेस वैल्यू पे है, ध्यान देना, ठीक। ये प्रेफरेंस है, ये पीसी का अमाउंट आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे सर, अब हम लोग ना गुडविल या कैपिटल रिजर्व कैलकुलेट करेंगे। गुडविल या कैपिटल रिजर्व कैसे कैलकुलेट करेंगे सर, नेट असेट का पीसी से कंपैरिजन करेंगे सर, ये पीसी आ गई और सर नेट असेट की अगर हम बात करें तो सर हमने यहाँ पे नेट असेट कैलकुलेट कर रखी थी, ये देखिए सर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो goodwill capital reserve PC paid minus net asset, ठीक जी सर, ये आपका गुडविल आ गया। अब हम बैलेंस शीट कैसे बनाएंगे, देखिए सर ये नेट असेट की वर्किंग होगी, ये गुडविल की कैलकुलेशन होगी और ये पीसी हो गया सर। इसके बेस पर हम लोग क्या करेंगे सर, बैलेंस शीट बना देंगे, ठीक। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या आएगा सर, इक्विटी शेयर कैपिटल 22 लाख से, फिर क्या आएगा सर आपका प्रेफरेंस शेयर कैपिटल सर अपना 3 लाख और 2 लाख 5 लाख से 125 सर आपका सिक्योरिटी प्रीमियम में आ जाएगा, ठीक जी सर। उसके बाद सर नॉन करंट लाइबिलिटी में अपने डिबेंचर आ जाएंगे 12% सर, कितने से 17 आपका 28.75, ये देखिए, ठीक जी सर। सर इसके बाद अगर आप देखेंगे तो वर्किंग से बैलेंस शीट नहीं देखते हम लोग ओल्ड कंपनी कभी भी। ट्रेड पेबल देखिए सर नेट असेट में सर ये ट्रेड पेबल है आपका, इसमें से हम लोग क्या करेंगे सर, जो कॉन्ट्रा बैलेंस उसे कैंसिल कर देंगे। रिटायरमेंट ग्रेचुइटी फंड सर हम लाइबिलिटी है उसको भी लाइबिलिटी दिखा देंगे। देखिए सर नॉन करंट लाइबिलिटी में आएगा ये, ठीक जी सर। ये ट्रेड पेबल आ गया, कॉन्ट्रा कैंसिल कर दिया सर। पीपी में आपका land and building plant and machinery आ जाएगा और गुडविल आ जाएगी 22 लाख से, 22 लाख 50,000 है ना जी सर। और सर आपका inventory trade receivable contra cancel हो जाएगा, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आ जाएगा, ठीक जी सर। प्लीज ध्यान देना, जो शॉर्टकट होता है ना उसमें सर कभी भी कॉन्ट्रा बैलेंस कैंसिल नहीं होता, कॉन्ट्रा बैलेंस हम अलग से कैंसिल करते हैं, ठीक जी सर। चलिए इसके बाद सर क्वेश्चन आपका था कंसोलिडेशन का, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, आइए डिस्कस करते हैं। The balance sheet of A limited and C limited as on 31 March 24 are as follows. Sir आपको बैलेंस शीट दे दी ए और सी की, ठीक जी sir. Share holder fund, share capital, reserve and surplus, current liability, trade payable, short term borrowing, non current asset, property plant and equipment, non current investment, current asset में सर आपका इन्वेंट्री है, ट्रेड रिसीवेबल है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, ठीक जी सर। नोट्स टू अकाउंट आ गया। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, आपने सर क्या करना, सी एफ एस बनाना, ठीक, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनानी है। Art limited acquired 3200 ordinary share of Kraft limited on 1 October 23। आइए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं सर, डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम में सर हम लोग डेट कौन सी डालते हैं सर, एक तो क्लोजिंग डेट और एक जब से क्वेश्चन ने इन्फॉर्मेशन दे रखी है 1 अप्रैल 23, ठीक जी सर। सर ए ने क्या किया, सी के ना 3200 शेयर एक्वायर किए कब, 1 अक्टूबर को। अच्छा टोटल शेयर कितने हैं सी के सर, 4 लाख कैपिटल है और 100 का एक शेयर है तो 4000 है, 80% है, 80% इक्विटी शेयर आ गए, ठीक जी सर। चलिए सर पी एंड एल अकाउंट और आपका रिजर्व एंड सरप्लस का जो बैलेंस दे रखा है सर वो 1 अप्रैल का दे रखा है, 40,000 sir reserve and surplus, P and L account का बैलेंस सर 58,700। चलिए आगे बढ़ते हैं। The plant and machinery of Kraft Limited which stood at 250 as on 1 April 23. Okay sir, 250 plant and machinery की यहाँ पे वैल्यू थी, was considered worth 220 on the date of acquisition. Sir यहाँ पे आपने क्या करना, उसे 220 पे कंसीडर करना है। चलें, हाँ जी सर। <clears throat> देखिए आगे क्या लिखता है, the depreciation on plant and machinery is calculated at 10% per annum on the basis of the useful life. Sir useful life के हिसाब से 10% के हिसाब से आप क्या करेंगे, रेट ऑफ डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे। Revaluation of plant and machinery is to be considered at the time of consolidation. ठीक जी सर, देखिए 10% के हिसाब से सर यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी आपकी 225। एक बार क्रॉस कर लें, प्लांट एंड मशीनरी 225। ठीक जी सर, देखिए सबसे प्यारा पॉइंट सर, क्राफ्ट लिमिटेड मतलब C limited deduct 1% from trade receivable as a general provision against provision against doubtful debts. This policy is not followed by A limited. देखिए क्या होता है सर, हम लोग ना जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं ना, वो पेरेंट कंपनी होल्डिंग कंपनी के अकाउंटिंग पॉलिसी के हिसाब से बनाते हैं। अगर सब्सिडरी कंपनी ने डिफरेंट अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो कर रखी है तो हम लोग क्या करते हैं सर, उसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अपडेट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे सर, सर 1% का जो प्रोविजन है उसे रिवर्स कर देंगे। 168,300 सर आपका 99% वैल्यू है, तो सर 1% प्रोविजन सर आपका 1700 से आ जाएगा। और सर हम क्या करेंगे, जो प्रॉफिट है ना 1700 से सर क्लोजिंग प्रॉफिट को बढ़ा देंगे। तो अगर आप प्रॉफिट देखेंगे ना तो सर हमें प्रॉफिट दिखाई देगा 209,700 और डेटर दिखाई देंगे सर 170 से। ठीक जी सर, चलिए on 31 March C limited inventory include goods which it had purchase from A limited. Sir अगर ए ने गुड्स बेचे तो ए का प्रॉफिट कम होगा और सर सी का स्टॉक कम होगा। ठीक, 103,500 which made a profit of 15% on cost price. Sir हम लोग क्या करते हैं, stock reserve sir sale price के हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। तो स्टॉक रिजर्व कितने से आएगा, 103,500 डिवाइड बाई सर 115 इंटू 15, 13,500 से। तो हम 13,500 से सर क्या करेंगे, स्टॉक कम कर देंगे और सर पी का प्रॉफिट कम कर देंगे। आइए हम क्या करेंगे सर, पी का प्रॉफिट कम कर देंगे इसमें से 13,500। ठीक जी सर, बेटा मैंने ना यहाँ पे प्रॉपर सॉल्यूशन दे रखा है, बट मैं तब भी सॉल्यूशन आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। ठीक जी सर, आइए अब अपना जो वे रहेगा क्वेश्चन सोल्व करने का सर क्या रहेगा, देखिए हम पहली लाइन से लिख जाएंगे। सबसे पहले क्या आएगा sir, share capital. Sir 650 हम क्या करेंगे sir, sir parent company capital दिखा देंगे 650 से। ठीक जी सर, चलिए इसके बाद सर क्या आएगा सर, अपना आएगा शेयर कैपिटल के बाद रिजर्व एंड सरप्लस। आइए रिजर्व एंड सरप्लस में चलते हैं। देखिए sir general reserve P and L account, ये बैलेंस सर मैं लिख लूंगा वर्किंग नोट में। ठीक जी सर, और सर जो अपना सब्सिडरी कंपनी है सर उसके प्रॉफिट के लिए सर मैं क्या करूंगा, एलोकेशन ऑफ प्रॉफिट बनाऊंगा। ठीक है जी सर, एलोकेशन ऑफ प्रॉफिट। आइए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ओपनिंग जनरल रिजर्व सर आपका 40,000 से है और क्लोजिंग भी 40,000 से, तो सर इसका सारा जनरल रिजर्व सर आपका कैपिटल प्रॉफिट है, रेवेन्यू प्रॉफिट नहीं है। तो यहाँ पे सर एओपी में हम लोग क्या लिखेंगे, particulars capital profit revenue P and L और टोटल। आइए reserve and surplus forty thousand, forty thousand, revenue zero. P and L account देखिए sir, P and L account का बैलेंस ओपनिंग कितने से है सर? फिफ्टी एट सेवन हंड्रेड से। क्लोजिंग बैलेंस कितने से सर? Two lakh nine thousand seven hundred से। अगर आप चाहो तो इसका वर्किंग नोट अलग से बना के two zero nine seven hundred लिख सकते हैं, चाहो तो सर आप क्या कर सकते हैं टू जीरो एट थाउजेंड और प्लस आ जाएगा sir provision for doubtful debts seventeen hundred. ठीक जी सर, तो एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहाँ पे प्रॉफिट का डिफरेंस आएगा two lakh eight thousand minus fifty eight seven hundred, one four nine three hundred से और सेवनटीन हंड्रेड, क्योंकि ये जो प्रोविजन है सर ये ईयर एंड पे बना होगा। ठीक जी सर, ईयर एंड पे बना होगा जी सर। अच्छा, ड्यूरिंग द ईयर का सर प्रॉफिट कितने से? नाइन्टी एट सेवन हंड्रेड से, और सर ये आपका आ जाएगा वन फिफ्टी वन से। सर हम लोग क्या मान के चलेंगे कि ये प्रॉफिट जो है ये हमने इक्विवेलेंट कमाया हुआ। ठीक जी सर। अच्छा, इसमें एडजस्टमेंट कौन कौन से हैं? एक तो सर टाइम एडजस्टमेंट है, ठीक है। Second sir plant and machinery का एडजस्टमेंट है, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरी का एडजस्टमेंट टाइम एडजस्टमेंट के बाद आती है, ठीक। सर प्रोविजन की बात हमने कर ली है। जो आपका स्टॉक रिजर्व है सर वो आपका पेरेंट कंपनी की बुक्स में मतलब पी एंड एल में एडजस्ट होगा, यहाँ पे एडजस्ट नहीं होगा। ठीक, तो आइए सबसे पहले सर आएगा प्लस माइनस आपका टाइम एडजस्टमेंट। टाइम एडजस्टमेंट में सर देखिए क्या है, हमें प्रॉफिट चाहिए सर कब तक का, डेट ऑफ एक्विजिशन तक का। ठीक जी सर। क्वेश्चन है सर हमें प्रॉफिट दे रखा फर्स्ट अप्रैल का, ठीक, मतलब क्वेश्चन है सर प्रॉफिट हमें सर ओपनिंग दे रखा, तो हम लोग क्या करेंगे सर, जितना भी हमने करंट ईयर का प्रॉफिट कमाया उसे इक्विवेलेंट मानेंगे और सर क्या करेंगे एलोकेट कर देंगे। देखिए क्वेश्चन है फर्स्ट अप्रैल का प्रॉफिट दे रखा, वो सारा प्रॉफिट कैपिटल हो गया सर। फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच में जो प्रॉफिट कमाया गया है सर उसका एक हिस्सा up to first October sir capital profit बनेगा और बाकी सर क्या बनेगा, रेवेन्यू प्रॉफिट। ठीक जी सर। तो sir into six divide by twelve, एक second, one lakh fifty one thousand into six divide by twelve, sir seventy five five hundred का प्रॉफिट सर आपका कैपिटल प्रॉफिट आ जाएगा। चलें जी सर, आइए अब लगे हाथों एक काम करते हैं, एओपी को कंप्लीट कर लेते हैं। ठीक है जी सर। अब यहाँ देखिए सर जो प्लांट एंड मशीनरी है इसका जो कैरिंग अमाउंट यहाँ पे आना चाहिए two fifty into ten percent divide by twelve into six, sir twelve thousand five hundred depreciation आ गया। सर कैरिंग अमाउंट है two three seven five hundred से। ठीक जी सर। रिवैल्यूड अमाउंट सर कितने से सर आपका टू ट्वेंटी से, सो तो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का सर क्या आ जाएगा आपका रिवैल्यूएशन लॉस आ जाएगा जो कि कैपिटल नेचर का है।
एडिशनल डेप्रिसिएशन या सेविंग इन डेप्रिसिएशन कितने से आएगी? देखिए सर हम लोग क्या करेंगे, रिवैल्यूड अमाउंट पर से डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करेंगे। टू ट्वेंटी आपका सर रिवैल्यूएशन लॉस है तो सर यहाँ पे सेविंग इन डेप्रिसिएशन आ जाएगा into ten percent into six divide by twelve. Depreciation would be sir eleven thousand, already charge sir कितने से है सर ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ का था, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ का था, तो ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड से सर ऑलरेडी चार्ज है, तो फिफ्टीन हंड्रेड से, फिफ्टीन हंड्रेड से सर क्या आ जाएगा, सेविंग इन डेप्रिसिएशन आ जाएगा, ठीक जी सर। चलिए और ध्यान रखेंगे इसके एडजस्टमेंट सर आपका प्लांट एंड मशीनरी के अंदर हो जाएगी। चले हाँ जी सर आइए, अब ये जो प्रॉफिट आएगा ninety eight seven hundred plus seventy five five hundred minus seventeen five sir one five six seven hundred आ गया, और ये आ जाएगा सर आपका one fifty one plus fifteen hundred minus seventy five five hundred sir seventy seven thousand. आइए अब इसको एलोकेट करते हैं। Holding company A limited eighty percent, minority interest twenty percent, sixty one six hundred, fifteen four hundred, one two five three six zero, three one three four zero, ठीक जी सर। आइए कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितने से है सर? कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है फोर थर्टी टू से। आइए कॉस्ट ऑफ कंट्रोल कैलकुलेट करते हैं और माइनॉरिटी इंटरेस्ट सर फोर थर्टी टू, ठीक जी सर। ये कैपिटल आ गई, ये कैपिटल आ गई माइनॉरिटी इंटरेस्ट में, ठीक जी सर। ये कैपिटल प्रॉफिट आ गया, रेवेन्यू प्रॉफिट आ गया, ये देखिए सर थ्री वन थ्री फोर जीरो और one five four hundred, one two five three six zero sir capital profit आ गया, ये सर आपका कैपिटल रिजर्व आ गया, ठीक जी सर। आइए आगे बढ़ते हैं सर, रिवेन्यू प्रॉफिट प्रॉफिट और लॉस में आ जाएगा सर। ये कैपिटल प्रॉफिट हमने कैलकुलेट कर लिया था, ये रिवेन्यू प्रॉफिट आ गया, ठीक जी sir. P and L account, ये रिवैल्यूएशन प्रॉफिट और लॉस आ गया, ये additional depreciation saving and depreciation आ गया। पी एंड एल की बात करें तो सर ये देखिए वन नाइन्टी टू का प्रॉफिट है, ये सर रिवेन्यू प्रॉफिट में शेयर है, और सर ये आपका स्टॉक रिजर्व, ठीक जी सर। आइए अब बैलेंस शीट बना लेते हैं।
देखिए रिजर्व एंड सरप्लस सर अपना कंप्लीट हो गया, मैं एक बार टिक करा देता हूँ। कैपिटल रिजर्व, जनरल रिजर्व, ठीक जी सर, पी एंड एल अकाउंट का बैलेंस ये हमने कैलकुलेट कर लिया था, माइनॉरिटी इंटरेस्ट सर कैलकुलेट कर लिया था। आइए आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद बात करते हैं ट्रेड पेबल की। सर इन दोनों को जोड़ देंगे, टू आपका thirty seven sir bank OD short term borrowing में आपका सेवेंटी थाउजेंड, प्रॉपर बेटा मैंने वर्किंग नोट वगैरह बना रखे, ठीक है जी सर। चलिए इधर अगर बात करें सर आपका पीपी की, तो लैंड एंड बिल्डिंग सर आपका थ्री ट्वेंटी फाइव, ये देखिए plant and machinery sir, sir हम क्या करेंगे इन दोनों को जोड़ देंगे, ये माइनस ये सर ऐड कर देंगे, ये देखिए ये टोटल अमाउंट आ गया। आगे बढ़े, हाँ जी सर, इन्वेस्टमेंट को सर हमने रिप्लेस कर दिया है। अच्छा इन्वेंट्री सर जोड़ देंगे, थर्टीन फाइव, फाइव हंड्रेड से सर रिड्यूस कर देंगे एज ए स्टॉक रिजर्व। ये देखिए सर ट्रेड रिसीवेबल की अगर बात करें तो सर वन सेवेंटी ऐड करेंगे, ठीक है, मतलब पहले ये ऐड करेंगे, ये प्रोविजन ऐड करेंगे, one thirty three five hundred plus sir आपका one seventy, sir three zero three five hundred, ठीक जी sir. Cash and cash equivalent sir जोड़ देंगे, थर्टी वन टू हंड्रेड आ गया। चलिए आगे बढ़े, हाँ जी सर, ये तो मैंने ना एक एक चीज़ की वर्किंग कर रखी है। क्वेश्चन सिक्स का ही बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था ए एस नाइनटीन का। देखिए C limited leased a machine to Red limited on first April twenty one on the following terms. Sir machine की कॉस्ट एटीन लाख है, लीज टर्म सर थ्री इयर्स है, fair market value of the machine sir आपका एटीन लाख है, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू सर आपका टू लाख है, internal rate of return sir आपका ट्वेल्व परसेंट है। Other information, the expected useful life of the machine is five year. Sir expected useful life machine की पाँच साल है, ठीक है। The machine will revert to C limited on termination of the lease. Sir lease के टर्मिनेट के बाद मशीन अपने पास वापस आ जाएगी, लेसर के पास चली जाएगी। The lease payment is to be made at the end of each year in three equal part. Sir आपने जो लीज पेमेंट की ना वो तीन इक्वल पार्ट में पेमेंट की है। प्लीज यहाँ पे ध्यान से बात सुनना। सर कितने लीज पेमेंट की है क्वेश्चन ने नहीं बताया। ऐसे केस में जहाँ पे लीज पेमेंट का अमाउंट सर नहीं बताता क्वेश्चन, हम लोग क्या मान के चलते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि जो लेसर होगा ना वो असेट जो है सर उसके अगेंस्ट एक तो अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू आ जाएगी और बाकी पेमेंट है सर वो लीज पेमेंट के रूप में लेगा, ठीक जी सर। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे sir eighteen lakh fair value of the asset है जी सर, टू लाख सर यूजीआर भी है, तो टू लाख इंटू, क्योंकि ये पैसा तीन साल के बाद मिलेगा, into point seven one one eight sir one two four sorry one four two three six zero minus sir आपका eighteen lakh sir sixteen fifty seven six forty वो क्या करेगा, लीज पेमेंट के रूप में रिसीव करेगा, ठीक जी सर। ये हम हमेशा मान के चलते हैं जहां पे सर क्वेश्चन में लीज पेमेंट नहीं दे रखी होती, ठीक जी sir. The present value of the rupees one due at the end of the third year at twelve percent rate of interest is point seven one one eight, ठीक है। The present value of the annuity of rupees one due at the end of the third year at twelve percent I R R is two point four zero one eight. ये देखिए सर, तीन साल का ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से जो एनुइटी फैक्टर है सर वो ये दे रखा, ठीक। You are required to analyse whether lease constitute a finance lease. Sir ये देखिए, क्या ये लीज फाइनेंस लीज है? सर हम लोग क्या करेंगे सर, कंडीशन चेक करेंगे, क्या ऑटोमेटिक ओनरशिप ट्रांसफर हो रही? नहीं सर। सर क्या कुछ पेमेंट ट्रांसफर करने के बाद लीज, मतलब कुछ पेमेंट ट्रांसफर करने के बाद लेसी के द्वारा ओनरशिप ट्रांसफर हो रही? नहीं सर। मतलब लीज पीरियड के बाद कुछ पेमेंट करने के बाद सर जो कि आपका मार्केट वैल्यू से कम पेमेंट होती है, क्या ओनरशिप ट्रांसफर हो रही? नहीं सर। सर जो आपका लीज पीरियड है क्या वो substantial equal to economic life of the asset है? नहीं सर, क्योंकि लाइफ फाइव ईयर है और सर आपका लीज पीरियड थ्री ईयर है, ठीक जी सर। क्या असेट स्पेशल नेचर की? नहीं सर। लास्ट पॉइंट क्या होता है, जो प्रेजेंट वैल्यू होता है ना लीज पेमेंट की, वो substantial equal to sir fair value of the asset होनी चाहिए, ठीक जी सर। तो यहाँ पे हम लोग क्या मान लेंगे कि इतनी लीज पेमेंट की रिकवरी हम लोग कर लेंगे, ठीक जी सर। तो sixteen fifty seven six four zero divide by eighteen lakh, sir ये आ गया आपका ninety two point zero nine percent, ठीक जी सर। सर अगर नाइन्टी परसेंट से ऊपर होता तो हम लोग क्या मान के चलते हैं सर कि सब्सटेंशियल पार्ट कवर है, तो सर ये आपका क्या बन जाएगा सर, ये आपका फाइनेंस लीज बन जाएगा, ठीक जी sir. Also calculate unearned finance income. Sir finance lease के केस में जो लेसर होता है अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम कैसे निकालता है सर, जो लीज पेमेंट है plus GRV plus UGRV sir उसका अमाउंट, ठीक जी सर, हम उसको बोलते हैं ग्रोस इन्वेस्टमेंट। तो सर यहाँ पे कितना अमाउंट आएगा सर आपका two lakh plus lease payment कितनी आएगी सर, ये देखिए ये पीवी है लीज पेमेंट होगी, ठीक जी सर। ये सर आपका एनुइटी फैक्टर है, तो one six five seven six four zero divide by two point four zero one eight, sir annual lease payment आ गई six nine zero one six five point seven one six six आ गया, ठीक जी sir. Six nine zero one six six into three, sir payment जो आ गई two zero seven zero four nine eight plus आपका two lakh twenty two lakh seventy thousand four ninety eight, ठीक जी सर। ये सर ग्रोस इन्वेस्टमेंट आ गया, हाँ जी। इसमें से हम लोग क्या करेंगे सर, नेट इन्वेस्टमेंट सर इनकी जो पीवी है सर इसकी जो पीवी है वही आ जाएगी जी सर, इसकी पीवी सर ये आ जाएगी 18 लाख आ गया, तो माइनस 18 लाख सर अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम आ गया आपका 470498। ये देखिए, चले आगे जी सर। सर इसके ऑप्शन में जो क्वेश्चन दे रखा था वो ए एस ट्वेंटी का क्वेश्चन दे रखा था, ये भी बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए, on first April 23 ABC limited has given following information, 50,000 equity share of ten, uh, sorry 100 each, rupees 80 paid up by all share holder. Sir आपके 50,000 इक्विटी शेयर है, 100 का एक शेयर है, 80 पेड अप है, तो सर इसका मतलब क्या है कि आपके 50,000 जो शेयर है 80 पेड अप, ठीक जी सर। तो पूरे साल सर ये 80 का अमाउंट आउटस्टैंडिंग रहेगा, into 12 divide by 12, 40,000 share आ गए, ठीक जी सर। 2 लाख 8% प्रेफरेंस शेयर दे रखा है 20 लाख से, 10,000 12% डिबेंचर है सर 100 का एक, each debenture is convertible into 3 equity share of 100 each. Sir एक जो डिबेंचर है सर उसे आप क्या करेंगे, 3 इक्विटी शेयर में कन्वर्ट करेंगे, तो 30,000 सर आपका पोटेंशियल इक्विटी शेयर बन गया, ठीक जी sir. On 1 July 23 the remaining 20 was called up and paid up by all the shareholder except one shareholder holding 10,000 equity share. Sir एक शेयर होल्डर जिसके पास 10,000 इक्विटी शेयर थे उसने सर पेमेंट नहीं की, इसका मतलब सर क्या है कि 40,000 ने पेमेंट कर दी, कितनी, 20 के हिसाब से, ठीक जी सर। यहाँ पे एक काम करेंगे 80 डिवाइड बाई 100 कर लेंगे, ठीक जी सर, क्योंकि हम लोग क्या करेंगे सर फुली पेड अप में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक। 100 इंटू आपका नाइन अपॉन ट्वेल्व, क्योंकि फर्स्ट जुलाई को आपने पैसे मंगाए हैं, 40,000 इंटू आपका 20% डिवाइड बाई सर 12 इंटू आपका 9, सर ये अमाउंट आ गया आपका, मतलब सर नंबर ऑफ शेयर आ गए 6,000, 46,000 सर आपके weighted average of equity share आ गया, ठीक जी सर। आगे क्वेश्चन ये लिखा है, during the year 23-24 the company had a profit after tax 344, sir profit after tax दे रखा है। अब इसमें से हम लोग क्या करेंगे, प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करेंगे। अगर क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है तो इरिस्पेक्टिव ऑफ कि आपका डिविडेंड डिक्लेयर है या नहीं है, हम लोग क्या करते हैं डिविडेंड को माइनस कर देते हैं प्रेफरेंस डिविडेंड को। और अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो हम लोग हमेशा क्या मान के चलते हैं कि क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, तो हम लोग क्या करेंगे सर 20 लाख इंटू आपका 8%, 160 का सर डिविडेंड इसमें से माइनस कर देंगे, 344, सर ये अमाउंट आ गया 184। क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या है, टैक्स रेट से 30% है, you are required to compute basic and diluted earning per share, ठीक। Basic earning per share 184 divide by 46,000 आपका 4 आ गया। डायल्यूटेड की बात करें तो हम लोग क्या करेंगे, पोटेंशियल इक्विटी शेयर का इफेक्ट लेके चलेंगे सर अर्निंग में भी और sir weighted average of equity share में, ठीक जी सर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 30,000 पोटेंशियल इक्विटी शेयर होगी, अर्निंग में इफेक्ट कितना आएगा सर 10 लाख इंटू 12% 120, लेकिन सर 30% हमें टैक्स की बचत है तो माइनस 30% सर 84,000। तो हम लोग क्या करेंगे 184 प्लस 84, प्लीज ध्यान देना प्रेफरेंस डिविडेंड को एड बैक नहीं करेंगे क्योंकि सर प्रेफरेंस डिविडेंड आपका यहाँ पे नॉन कन्वर्टेबल है, पोटेंशियल इक्विटी शेयर नहीं है, ठीक जी सर। अगर ऐसा होता कि वो पोटेंशियल इक्विटी शेयर होता तो उसे कंसीडर करते और नंबर ऑफ शेयर में भी उसे कंसीडर करते, ठीक जी सर। प्लस 184, ये देखिए बेटा 268 आपकी अर्निंग बन गई फाइनल, ये आपके पोटेंशियल इक्विटी शेयर बन गए 76,000, ये आपके डीपीएस आ गए, ठीक जी सर। आगे बढ़ते हैं।
Following information are available in respect of Z limited as on thirty first March twenty four. Sir ये कुछ इंफॉर्मेशन दे रखी जेड के रिगार्ड में। Equity share of hundred each five hundred lakh, general reserve sir hundred lakh, loss for the year ending sir आपका five lakh, due to absence of profit during twenty three twenty four. The management recommend it to declare dividend of ten percent on equity share capital out of general reserve. Sir management ने क्या किया, टेन परसेंट डिविडेंड सर डिक्लेयर कर दिया जनरल रिजर्व में से फिफ्टी लाख का, ठीक जी sir. The rate of equity dividend for the last five year immediately preceding the year twenty three twenty four are as follows. ये पिछले पांच साल के डिविडेंड के रेट दे रखे हैं। As an accountant of the company you are required to suggest whether the recommendation of the management is justified. If you do not agree then suggest the rate of dividend. देखिए सर, क्या अर्लियर ईयर के प्रॉफिट में से डिविडेंड पे हो सकता? आंसर इज यस। आपको तीन कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी। पहली कंडीशन सर, जो भी डिविडेंड का रेट रहेगा ना वो पिछले तीन साल की एवरेज जो भी डिविडेंड का रेट है उसके बराबर या उससे कम होना चाहिए, ठीक जी सर। सर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो तीन साल के एवरेज का रेट सर, मतलब तीन साल के पिछले तीन साल का जो डिविडेंड रेट है उसकी एवरेज सर ट्वेल्व परसेंट से आ जाएगी, ठीक है जी सर। ये देखिए, तो पहली कंडीशन पूरी होगी। सेकंड कंडीशन सर, सर जो भी आप ना अमाउंट विड्रॉ करेंगे ना वो paid up capital plus free reserve के टेन परसेंट के बराबर होना चाहिए। सर सिक्सटी हम विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक जी सर। थर्ड सर, जो अपने पास फ्री रिजर्व बच जाएगा ना वो fifteen percent of paid up capital के बराबर बचना चाहिए। हंड्रेड लाख का जनरल रिजर्व है, fifteen percent of paid up capital sir आपका सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का पैसा सर हम लोग ट्वेंटी फाइव लाख हम विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक, क्योंकि सिक्सटी लाख और ट्वेंटी फाइव लाख में से ट्वेंटी फाइव लाख कम है, इतना पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन सर रूल ये कहता है कि अगर करंट ईयर में आपको लॉस हो तो पहले आप क्या करेंगे, उस लॉस को एडजस्ट करेंगे। तो हम पहले से लॉस को एडजस्ट करेंगे तो ट्वेंटी लाख ही सर अपने पास अवेलेबल हो पाएगा डिविडेंड के लिए। Sir twenty divide by five hundred sir अपना फोर परसेंट डिविडेंड का रेट आ जाएगा, ठीक जी सर। ये देखिए यहाँ पे क्या लिखता है, the amount so drawn should first be utilise to set off losses incurred in the financial year in which dividend is declared before any dividend in respect of the equity share is declared, ठीक जी सर। चले हाँ जी आइए next question sir, A S eleven का क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, एकदम एक्सीलेंट क्वेश्चन। देखिए क्या लिखता है, S limited is an Indian company and has its branch at New York. एक बार इसको टिक कर लेना फोर परसेंट को, ठीक है जी sir. The following balance in respect of the S limited USA branch office are provided. Expenditure, cash and bank, debtor, fix asset, sir gross आ गया, रेट ऑफ डेप्रिसिएशन सर आपका ट्वेंटी परसेंट आ गया, inventory stock P, inventory stock Q, ठीक जी सर, क्रेडिट बैलेंस आ गया। The following additional information is provided. Average exchange rate sir आपका फिफ्टी सिक्स है, ठीक है। फिक्स असेट का सर जो जिस दिन आपने परचेज किया था रेट फिफ्टी फाइव है, ठीक है। क्लोजिंग एक्सचेंज रेट सर आपका फिफ्टी एट है, ठीक है। Sir stock item P is valued of USD five five two zero, okay.
Purchase when the exchange rate was 56.5, sir net realisable value आपके 285 है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट करेंगे discuss. Stock item Q is carried at net realisable value of USD this one, its cost in USD sir आपका 1065 है। इट वाज परचेज सर उस दिन रेट आपका 53 था, ठीक जी सर। चलिए branch control account as per head office book sir आपका 266265 है। You are required to show how it will be reflected in the books of head office in the form of trial balance if the USA branch office is classified as integral foreign operation. देखिए अगर इंटीग्रल फॉरेन ऑपरेशन है तो हम लोग क्या करते हैं सर, फिक्स असेट को डेप्रिसिएशन को सर जिस डेट पे आपने फिक्स असेट परचेज की उस डेट के रेट पे कन्वर्ट करते हैं, ठीक जी सर। मतलब मैं कह सकता हूँ ट्रांजैक्शन डेट पे फिक्स असेट की जो ट्रांजैक्शन डेट है उस डेट पे जो भी रेट होगा, ठीक। All asset and liability other than fix asset sir आप क्या करेंगे सर, क्लोजिंग रेट पे कन्वर्ट करेंगे। इनकम एंड एक्सपेंडिचर को सर एवरेज रेट पे कंसीडर करें, मतलब कन्वर्ट करेंगे, ठीक जी सर। अच्छा, अगर कोई बैलेंस है आपका बिटवीन हेड ऑफिस और ब्रांच, या सर आपका ट्रांजैक्शन है बिटवीन हेड ऑफिस और ब्रांच, सर उसको हम लोग क्या करते हैं as per the HO record convert करते हैं, ठीक जी सर। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर किसी असेट की आप रियलाइजेबल वैल्यू कंसीडर करते हैं तो जिस डेट पे आप रियलाइजेबल वैल्यू कंसीडर करते हैं उस डेट का हम लोग क्या करते हैं कन्वर्जन रेट लेते हैं, ठीक जी सर। प्लीज ध्यान देना, मैं आपको ये लाइन रीड करा देता हूँ। As per A S eleven the recoverable amount, जैसे सर आपका ए एस ट्वेंटी एट में हम रिकवरेबल अमाउंट कैलकुलेट करते हैं, ठीक जी सर, और रियलाइजेबल वैल्यू जैसे सर आपका रियलाइजेबल वैल्यू ए एस टू में, ठीक, of an asset is translated using the exchange rate that exist when the recoverable amount और नेट रियलाइजेबल वैल्यू वाज डिटरमाइंड। जिस दिन सर आप रिकवरेबल अमाउंट कैलकुलेट करेंगे या जिस दिन सर आप क्या करेंगे नेट रियलाइजेबल वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक। For example when the net realisable value of an item of inventory is determined to in a foreign currency, that value is translated using the exchange rate at the rate at, at which the net realizable value is determined. Rate use sir कितना है आपका क्लोजिंग रेट, मतलब उस रेट, मतलब जिस रेट पे सर आप क्या करेंगे इन्हें कंसिडर करेंगे उस डेट का रेट लेंगे जो कि क्लोजिंग रेट होगा, ठीक जी सर। आइए एक्सपेंडिचर एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन सर आपका एवरेज रेट आ जाएगा 56। Cash and bank balance sir closing rate 58, debtor closing rate 58, fixed asset sir आपका ग्रोस अमाउंट है, ये डेप्रिसिएशन है 20% ना, तो thirty four two hundred into twenty percent sir six eight four zero, और सर ट्रांजैक्शन रेट था आपका 55, ये देखिए सर 6840, ये बैलेंस आ गया 55 के हिसाब से।
आगे बढ़ते हैं, इन्वेंट्री स्टॉक पी। अब हम लोग क्या करेंगे सर, इन्वेंट्री ना जिस दिन हमने परचेज की थी उस दिन उसकी कॉस्ट क्या थी, और सर जिस दिन हम उसका वैल्यू कर रहे हैं सर उस दिन उसकी रियलाइजेबल वैल्यू क्या है, ठीक जी सर। तो 5520 सर परचेज प्राइस दे रखा है, हाँ 56.5, ये देखिए सर 550 इंटू 56.5, ठीक जी sir. Sir net realisable value rupees में दे दी हमें डायरेक्ट, तो हम लोग which is lower 285। चलिए sir stock Q most important point 1035 क्या है सर, आपका क्वेश्चन ने बताया सर ये एनआरवी है, ओके 1035 एनआरवी, ठीक। कॉस्ट कितनी है सर 1065, ओके। अब यहाँ पे देखिए sir, it was purchased when exchange rate 53, तो सर 53 एक्सचेंज रेट था उस दिन का ना सर, 53 उस दिन का एक्सचेंज रेट था। और एनआरवी के लिए सर हम क्या करेंगे 58 क्लोजिंग रेट कंसिडर करेंगे, ये लिखा हुआ सर, तो which average lower sir ये आ जाएगा। मतलब जिस दिन आपने सर इन्वेंट्री को परचेज किया था उस रेट पे कन्वर्ट करेंगे, और जिस दिन आप उसका वैल्यू कर रहे हैं सर उस रेट पे कन्वर्ट करेंगे। सर हम एनआरवी सर यहाँ पे क्या ले रहे हैं सर अपना 1035 सर, तो क्लोजिंग रेट के हिसाब से sir which average lower rupees में सर लोअर हम कंसिडर करेंगे, आपका आ जाएगा 56445। ये नोट आप फिर से एक बार रीड कर लेना, ठीक जी सर। 1065 इंटू आपका 53, 1035 इंटू आपका 58। चलिए sir income average rate, creditor sir closing rate, HO control account sir ये बैलेंस दे रखा, डिफरेंस सर आपका फॉरेन एक्सचेंज गेन या लॉस आ जाएगा, ठीक जी सर। चलिए इसी के साथ ये सॉल्यूशन समाप्त होता है। आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और सब दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है। जिन बच्चों के अभी मई में एग्जाम थे, जिन्होंने मई वाला अटेम्प्ट दिया है, आप लोगों के रिजल्ट के लिए मेरी बेस्ट विशेज आपके साथ हैं। एक बात और, जिनका सितंबर अटेम्प्ट है ना, please as soon as possible ना सर मेहनत करनी स्टार्ट कर दो, तैयारी करनी स्टार्ट कर दो, क्योंकि आपको पता भी नहीं लगेगा अटेम्प्ट कब आ गया। इससे पहले सर नवंबर अटेम्प्ट होता था तो टाइम गैप होता था, इस बार टाइम गैप बिल्कुल भी नहीं है। जब मैं वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ना सर, साढ़े तीन महीने बचे हैं, है? हाँ, उससे भी कुछ दिन कम, ट्वेल्व थर्टीन डेज सर आपके, फोर्टीन डेज सर आपके मई के बचे हैं, जून जुलाई अगस्त, एक सितंबर से एग्जाम। इसलिए आपने क्या करना है, अभी से टाइम को अच्छे से यूटिलाइज करना है और बिल्कुल जितना आपके लिए मैक्सिमम पॉसिबल हो पाए सर उतनी मेहनत करनी है, अच्छे सर एग्जाम की तैयारी करनी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best, God bless.